सो गाइस, बात करते हैं यहाँ पे कैंपस के बारे में कि अगर आप लोग अपने फ़ोन में कैंपस यूज़ कर रहे हैं और कैंपस जो है वो वर्क न करे तो कैसे आप लोग ये प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। इस वीडियो में हम आप लोगों को कुछ सॉल्यूशंस बताएंगे जिनको फॉलो करके आप लोग कैंपस की प्रॉब्लम को डेफिनेटली फिक्स यहाँ पे कर सकते हैं। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सबसे पहला सॉल्यूशन आप लोग क्या यूज़ करें, आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करें फिर स्विच ऑन करें, काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। या फिर सेकंड सॉल्यूशन है, आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करें, सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करें और अगर कोई अपडेट अवेलेबल है फ़ौरन आप लोग अपडेट कर लीजिएगा, काफ़ी चांस है इससे भी प्रॉब्लम फिक्स हो जाए। या फिर तीसरा सॉल्यूशन है, कैंपस को लॉन्ग प्रेस करें, ऐप इन्फो पे क्लिक करें एंड uh, हमें यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा स्टोरेज यूजेज पे और डाटा सिंपली आप लोग इसका क्लीन कर दे। डाटा क्लीन करने क्यों बोला जा रहा है कि अगर कोई भी गलत एक्टिविटी कैंपस में हुई होगी वो डिफ़ॉल्ट हो जाएगी और हमारी प्रॉब्लम भी यहाँ पे फिक्स हो जाएगी, ठीक है। सो इस तरीके से आप लोग जो है यहाँ पे कैंपस की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.